Everyone, आज मैं आपको मानविये करुणा की दिवेजमक इस पार्ट की प्रिश्ण उतर बता रही हूँ, बहुत इंपोर्टेंट है, तो पहला प्रिश्ण है, फादर का मिल गुल के भारत में कितने वश्ट तक रहे थे, सेंतालिफ वश्ट तक वो रहे थे, सरवेश्वर दयाल का नाटक कुन सा है, तो उनका नाटक है बक्री, फादर की आखे कैसी थी, फादर की आखे थी नीली, कुशन है, सरवेश्वर दयाल किस पत्रिका की संपादक थी, तो पराग पत्रिका उनने उसके वो संपादक थी, एडिटर थी, लेखक को किसके वे दिन याद आते हैं, फादर से कहां से संपन था, इलाबाद से उनका संपन था, फादर के मन में पढ़ाई के दोर में क्या इच्छा हुई, सन्यासी बनने के उनके मन में इच्छा आई थी, फादर कामिल बुलके की जन भूमी कौन सी थी, रेम्स चैपल, फादर बुलके के अभीन मित्र कौन थ डॉक्टर रघुवंश फादर ने किस संग में दो साल पादरियों के बीच धर्माचार की पढ़ाई की जी सेट फादर ने सोध करे किस विश्वी विद्याले में किया प्रयाग में किया उन्होंने फादर कामिल बुलके का धिहान कौन से सन में हुआ था सन 1982 में फादर को दिली के किस कब्रगा में तफनाया गया था निकल सन में फादर के पिता क्या थे डॉक्टर थे यनि चिकेट सकते नील पंची किसके नाटक ब्लू वर्ड का रुपंतरन था मातरलिंक फादर बुलके ध यह शब्त किसने कहे थे फादर पास्कल ने फादर का दिहान किस फोड़े से हुआ था जहरवाद के फोड़े से फादर ने इंजिनिरिंग की पढ़ाई कौन से वश में छोड़ दी थी नोंने थार्ड एर में इंजिनिरिंग की पढ़ाई को छोड़ दिया था फादर के साथ खड़े होना उचाई पर किसकी चाया में खड़े होने जैसा था देवदारू एक ब्रक्ष होता है जिसकी घनी चाया होती है लेखक ने फादर कामिल बुलके की साइकिल कहां की सड़कों पर चलती हुई देखी दिखाई देने की बात कही है इलाबाद तो इस तरह के और प्र